इसकार प्रियाच्वान यूटूब चैनल में आपका श्वागत है आज की लास में हम समझेंगे वैल वैल इंगले से स्पीकिंग में हम वैल का यूज किस परकार से करेंगे और कभी यूज करना चाहिए आज के वीडियो में हम जानेंगे जैसे कि जब कोई टॉपिक पर बार चल लए होती है कुछ लोगों में तो हम निव टॉपिक स्टार्ट करना चाहते हैं जो टॉपिक चल ला होता उसको छोड़के तो निव टॉपिक स्टार्ट करने के लिए हम कहते हैं आंगे का क्या प्लान है आंगे की बात बताओ है ना तो उसमें वेल का यूज़ करके आंगे की टॉपिक हम इस्टार्ट करते हैं तो चलिए कुछ एकजाम बस के दौरा में समझ लेते हैं जैसे कि हम किसी से बोलते हैं न कि और आंगे की यह योजना है की जब अपनी कोई बात चले होती है पर हम नएस टॉपिक स्टार्ट करते हैं तो कहते हैं और आंगे की यह योजना है की तो इसके लिए हम इसमें वेल का यूज करेंगे ठीक है तो इसमें करेंगे वेल दा नेस्ट लान इचिर बैक क्योंकि इसमें अपना की लगा हुआ न तो कि के लिए हम इस की के लिए हमने स्टेट का यूज किया हुआ है ठीक है फेंस तो इसी तरीके से हम इंगलेस स्पोकन का यूज करेंगे वेल के लिए ये अपना वेल इस और के लिए ठीक है चलिए एक अग्जाम पर और ले लेते हैं जैसे की कहते हैं न छोड़ो की बात करो छोड़ो मुद्दे की बात करो ठीक है तो इसको हम किस परकार बोलेंगे वेल कम टू दा कोईंट ठीक है और एक्जाम पर ले लेते हैं जैसे की हम नाइच किसी को और कहते हैं न अपने अपने हिसाब से कहते हैं जैसे और मुझे आप अपने बाते में बताएं ना जब बहुत से दिनों बात आपन किसी से मिलते हैं तो बहुत सी बात लोती हैं तो आपन कहते हैं ना और आप अपने बारें बताएं तो उसको हम इस परकार से पूछेंगे वाट टेल में आवाउट योर सेल्फ ठीक है फ्रेंज इस परकार से हम इनका यूज कर सकते हैं जैसे कि अपन किसी से कुछ भी कहते हैं जैसे कहते हैं ना कि आपसे मिलकर अच्छा लगा तो वैल नाश टू मीट यू है ना यह सभी जानते हैं जो अपने एक्जाम्पल होते हैं इनका हम अपनी अपनी भासा में यूज कर सकते हैं इस पेकिंग हमारी एक होगी वैल का यूज इसी परकार से हमने करना है जो कि अपनी इस पॉकन की छोटी से टिप से वैल को यूज करने की ठीक है तो आप भी नोट कीजिए और अगर इस वीडियो से आपको सीखने को मिला हो तो वीडियो लाइक एपन शेयर कीजिए और चैनल पर फर्स टाइम आए हूँ तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए जि से पहले आपके पास आ सके थैंक यू धन्वार